कुछ मेहनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था पंदरा बजट फ्रेंडली फार्म सेंड रिसोर्ट्स नियर मुंबई इस वीडियो को देड लाग व्यूस के वी उपर पोचाने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया आदा करता हूँ इस वीडियो का आज में सेकेंड पार्ट आपके सामने लेके आ रहा हूँ मुझे काफी सारे वीवर्स ने रिकेमेंड किया था टू मेक वीडियो फ्रॉम वेस्टन लाइन जैसे की वसाई विरार मेरा बाहेंदर उसके आसपास क्या तो यह यूगो तो चलिए शुरुवात करते हैं बजेट फ्रेंडली फार्माउस से लेके मीड रेंज के लग्जिरिस फार्माउस तक एकता फार्माउस यह एक प्राइवेट फार्माउस है मोरोवर आप यह के सकते हो यह एक होमस्टे जैसा है यहाँ स्टेक खाली 400 रुपया पर पर सन है एक्स्क्लूडिंग फूड जो की यहाँ आपको खुद बनाना पड़ेगा यहाँ आप रिक्वेस्ट करके भार से मंगवा सकते हैं यह फार्माउस बुक करने के लिए एटलिस्ट आठ से दस लोग का होना यहाँ ज़रूरी है यहाँ की रूमस इतने बड़े हैं 20 से 25 लोग यहाँ आराम से रह सकते हैं मुंबई से डिफिनेटली यह प्लेस थोड़ा सा दूर है बड़ आपका इरादा अगर घुमना हो और एक दिन अच्छा नेच्रल जगे इंजोय करना हो तो बिलो मी यह प्लेस आपके लिए वर्त है 700 रुपया पर प्लसन यहाँ का स्टे का प्राइज है और ग्रूप पर्सन्स विचिस एक्स्लूडिंग फूड यहाँ आपको किचन मिलेगा आप खुद कुक कर सकते हो यह अकॉडिंग टी यूर और आप केरटेकर से बोलके कुछ भी मंगवा सकते हो और विद फूड अगर आपको चाहिए तो आपको 1500 के लगबग पढ़ जाएगा यहाँ आपको रूम्स विद एसी मिलेगा प्लेग्राउंड में आप वॉलीबॉल क्रिकेट खेल सकते हो और प्लस स्वेविंग फूल तो है ही आनंदवन फामाउस विरार इस्ट में आता है इसका स्टेक क्या पेकेज 650 से स्टार्ट होता है जो की विद फूड है और 1400 विद फूड फूड फैसिल्टीज में यहाँ पे आउट्डोर स्वेविंग पूल आता है बॉन फायर चिल्डरन प्ले एरिया माउंटेन व्यू औ रादे कृष्णा फामाउस जो की वजेश्वरी रोड विरार में आता है सिक्स थाउजन रुपीज यहां के विला का प्राइज है फॉर ग्रूप आफ पीपल विचीज विद फूड फूड आप यहां बना भी सकते हो यहां बाहर से मंगवा सकते हो यहां पाईसी में काफ आसा बड़ा विला है जिसमें गार्डन प्लेइंग इरिया स्वेमिंग पुल और रेंडान्स भी है मुतुरा फार्म हाउस यह फार्म हाउस वजरिश्वरी से थोड़े सा अंदर के सेड आता है बड़ प्लेइस इस सो ब्यूटिफुल हंड़ेड पसें नैचरल ब्यूटी के बीचों बीच है यह फार्म हाउस स्टे यहाँ पर आपको 1000 पर परसन पड़ेगा excluding food और अगर food के साथ लेते हो तो 1400 से 1500 तक आ जाएगा यह फार्म हाउस एक private फार्म हाउस है और यहाँ 8 से 10 लोग आराम से स्टे कर सकते हैं नेक्स्ट है ग्लोबल विलेज फार्म जिसे जिवांच फार्म के नाम से भी जाना जाता है जो की विर्यार में आता है यहाँ का स्टे का पराइज है 1400 विद फूड यह एक private फार्म हाउस है अल्मोस्ट होमस्टे जैसा है स्टे कर सकते हैं चलिए अब हम थोड़ा मीड रेंज की लग्जिरियस फार्म हाउस की तरफ चलते हैं होटेल अन रॉक्स उत्तन में मेरा भायंदर की तरफ आता है काफी सुंदर फार्म हाउस है नीट, क्लीन और वेल मेंटेन फार्म हाउस है अगर वन डे के लिए आते हो तो वन थाउजन पड़ेगा और अगर स्टे के लिए आते हो तो टू थाउजन पर परसन पड़ेगा विध फूड नेक्स्ट है ओशन हिल रिसॉट जिससे परेरा फार्म भी कहते हैं काफी लग्जिरिस फिल देने वाला फार्म हाउस है यहाँ इंडोर और अउटडोर दोनों गेम्स खेलने की सुभीदा है जैसे की यहाँ फूडबॉल और बाडवेंटन कोर्ट है देन यहाँ पर स्नूकर, टीटी, कैरम भी खेल सकते हो काफी सारी वराइटेज है यहाँ कॉटेजिस की स्टार्टिंग स्टे पैकेज आपको यहाँ पर 22 सो से मिल जाएगी यहाँ की गार्डन एरिया, चिल्डरन एरिया एंड स्विंग पूल काफी क्लीन एंड अच्छी कंडिशन में है यहाँ आपको धेर सारा सेल्फी पॉइंट मिल जाएगा यह फार्माउस, कपल्स, एंड ग्रूप्स दोनों के लिए रेकेमेंडेड है नेक्स है स्टार वूट्स होटेल एंड रिसोर्ट्स, जो की भायंदर में आता है टू परसन का यहाँ पच्छी सो तक आ सकता है, डैट इस वीड़ाउट फूल राइट नाव रेट में भी कुछ कम ज़ादा हो सकता है, आप फोन करके ग्रूप के अकॉर्डिंग थोड़ा नेगोशेट कर सकते हो यह रिसोर्ट यहाँ का स्विमिंग पूल एंड रूम सुपर लेक्जिरिस फिल लेता है सबसे प्लस पॉइंट यहाँ का यह है कि यहाँ से 10 मिनिट की दूरी पर उत्तन बीच है विहां अंग रिसोर्ट जोकी सफाले में आता है, काफी बड़ा रिसोर्ट है, 26 रूपया पर परसन स्टार्टिंग पैकेज है अगर आप ग्लास हाउस लेते हो, तो 4000 पर परसन पढ़ सकता है ग्लास हाउस का स्टेल लिटरिल नेदरलैंड का फिल देता है क्यूंकि विंडो से मस्त, लेक एंड बोटिंग करते हुए लोग दिखाई देते हैं इस पैकेजिस में फूड इंक्लूड होता है, आपको यहाँ कूपन दिया जाएगा देन स्विमिंग पूल, रेन डान्स, स्लाइडिंग, बच्चों के लिए टॉइ ट्रेन, बोटिंग, यह सब आप यहाँ कर सकते हो और यह रिसोर्ट एग्जेक्टली बीच को लगकर है, तो आप मौर्निंग वाक या इवनिंग वाक इंजोई कर सकते हो दोस्तो और एक बोनस रिसोर्ट में आपको रिकमेंड करना चाहूँगा यह रिसोर्ट थोड़े हाईर साड़ पे आता है, बट एट इस वर्थ विजिटिंग है मामाची वाडी एग्रो तूरिजम रिसोर्ट जो की 10-12 किलोमेटर दूर है विरार से है जिन लोगों को प्लांट्स और फ्लावर्स में दिल्चल्स पी है, वो लोगों को ये जगा बहुत पसंद आएगी यह सब भी आप यहां कर सकते हो अगर वन डे रिटन के लिए आप आते हो, तो 1000 पर परसन लगेगा और अगर स्टे करना हो, तो 2700 विदाउट एसी एन 3000 विद एसी रूम, विद इंक्लूडिंग फूड तो दोस्तों ये टे 10 काइंड आफ बजेट फ्रेंडली फाम्सें रिसॉर्ट नियर मूंबाई सारे रिसॉर्ट का फोन नंबर एन एड्रेस मेनी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है डू चेक इट आउट और अगर कुछ डाउट हो, तो आप मुझी इस्टा पे डियम भी कर सकते हो हो सकता है इन में से कुछ फाम्सें रिसॉर्ट के प्राइजेस कुछ कम जादा हो चुके हो क्योंकि यू नो, सीजन वाइस इनकी रेट्स भी चेंज होते रहते और होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना इट्स फ्री और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप एक्स्प्लॉरिंग